दोस्तों, बदला ऑस्ट्रेलिया को हराकर नहीं, बदला पूरा हुआ इंग्लैंड को हराकर। एडिलेड में करीब दो साल पहले जिस इंग्लैंड ने सेमीफाइनल में टीम इंडिया को एक तरफा अंदाज में हराकर बाहर किया था, उसी इंग्लैंड को रोहित शर्मा की टीम इंडिया ने उतने ही बुरे अंदाज में हराकर हिसाब बराबर कर लिया। गयाना में T20 world cup 2024 के दूसरे सेमीफाइनल में टीम इंडिया ने इंग्लैंड को अड़सठ रनों से रौंदते हुए फाइनल में जगह बनाई है। रोहित शर्मा और सूर्यकुमार की दमदार पारियों की मदद से भारत ने मुश्किल पिच पर एक सौ इकहत्तर का मजबूत स्कोर खड़ा किया था, जिसके बाद कुलदीप यादव और अक्षर पटेल की स्पिन के आगे डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड सिर्फ 103 रनों पर ढेर हो गई। फाइनल में टीम इंडिया का सामना साउथ अफ्रीका से होगा। पिछले दो तीन दिनों से ही इस मैच के बारिश से धुलने की आशंका जताई जा रही थी और शुरुआत में तो ऐसा होता भी दिखा जब करीब सवा घंटे की देरी से मुकाबला शुरू हुआ। फिर बीच में कुछ देर के लिए दोबारा रुकावट आई, लेकिन इसके बाद गयाना के बादल नहीं बल्कि टीम इंडिया पूरी तरह से इंग्लैंड पर बरस पड़ी। पहले कप्तान रोहित और सूर्य कुमार की बेहतरीन साझेदारी ने इंग्लैंड की अच्छी शुरुआत को बिगाड़ा, फिर अक्षर ने पावर प्ले में विकेटों की झड़ी से इंग्लैंड का खेल खत्म कर दिया। इसके साथ ही 2014 के बाद टीम इंडिया पहली बार T20 world cup के फाइनल में पहुंची है। टीम इंडिया की शुरुआत इस बार भी खराब रही और विराट कोहली फिर सस्ते में निपट गए, जबकि ऋषभ पंत भी ज्यादा देर नहीं टिक सके। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पिछले मैच में भी कुछ ऐसा ही हुआ था और उसी मैच की तरह एक बार फिर कप्तान रोहित शर्मा ने मोर्चा संभाला, जहां उन्हें सूर्य कुमार यादव का बेहतरीन साथ मिला। रोहित ने दमदार बैटिंग करते हुए सिर्फ 36 गेंदों में अर्धशतक पूरा किया और सूर्या के साथ तिहत्तर रनों की बेहतरीन साझेदारी की, जो मैच में सबसे बड़ा अंतर साबित हुई। इन दोनों के आउट होने के बाद हार्दिक पंड्या, अक्षर पटेल और रविंद्र जडेजा ने आखिरी ओवरों में छोटी लेकिन तेज पारियां खेलकर टीम को एक सौ इकहत्तर रनों के जबरदस्त स्कोर तक पहुंचाया। प्रोविडेंस स्टेडियम की धीमी होती पिच पर पहले ही इंग्लैंड के कप्तान जॉस बटलर के टॉस जीतकर पहले बॉलिंग के फैसले ने टीम इंडिया को खुश कर दिया था। उस पर इतने बड़े स्कोर ने टीम का आत्मविश्वास भी बढ़ा दिया। इंग्लैंड के लिए आदिल रशीद और लियम लिविंगस्टन की स्पिन जोड़ी ने आठ ओवरों में सिर्फ उनचास रन दिए थे और इससे ही तय हो गया था कि टीम इंडिया के स्पिन अटैक के सामने इंग्लैंड को ज्यादा संघर्ष करना पड़ेगा। यही सच साबित भी हुआ। इंग्लैंड के लिए कप्तान जॉस बटलर ने तेज शुरुआत की, लेकिन चौथे ओवर में अक्षर पटेल की पहली ही गेंद को रिवर्स स्वीप करने की गलती उन पर भारी पड़ी। वो इसमें पूरी तरह फेल हुए और ऋषभ पंत ने आसान कैच ले लिया। बस यहीं से इंग्लैंड का पतन शुरू हो गया। अगले ही ओवर में जसप्रीत bumrah ने बेहतरीन स्लोअर बॉल पर फील सॉल्ट को बोल्ड कर दिया, जबकि अगले ओवर की पहली गेंद पर फिर अक्षर ने जॉनी बेयरस्टो को बोल्ड कर दिया। पावर प्ले में ही इंग्लैंड की हालत बुरी हो गई थी। अक्षर ने आठवें ओवर में आकर फिर पहली बॉल पर मोइन अली का विकेट हासिल कर लिया। इसके बाद भी टीम के पास कुछ बेहतरीन बल्लेबाज थे, लेकिन टीम इंडिया के पास भी कुलदीप यादव जैसा हथियार था और उन्होंने पहले सैम करन और फिर हैरी ब्रूक के विकेट झटक लिए। इसके बाद तो बचे हुए बल्लेबाज भी धीरे धीरे कर निपटते गए और पूरी टीम सिर्फ सत्रहवें ओवरों में ऑल आउट हो गई।